नमस्कार दोस्तों, आप सभी तमाम दोस्तों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जितने भी वैक्सीनेटर सहायक और गोपालक हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सबका स्वागत है दोस्तों। आप लोगों के लिए बहुत बड़ी न्यूज़ सुबह की आज की खबर और आपको ये जानकारी जो है बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है दोस्तों। जितने लोग जो है ये आस लगाए बैठे थे कि जो है हम लोगों के लिए कुछ मुख्यमंत्री जी करेंगे, तो दोस्तों सबसे पहले जो है मैं गोपालकों के बारे में बताऊंगा, उसके बाद वैक्सीनेटर सहायकों के धरना के बारे में भी बताऊंगा और भी बहुत सारी जानकारियां हैं। और मुख्यमंत्री जी के पास जो गया था उसमें अब क्या होगा, जो पत्र भेजा गया था उसमें क्या हुआ उसके बारे में भी बताऊंगा। तो सारी जानकारियां इस वीडियो में आपको मिलेंगी, पूरा एक के बाद एक जानकारी आपको मैं बताऊंगा। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो आप हमारे ये वीडियो दो मिनट का है, जितने भी लोग चाहे वो संविदा वाले हों या वैक्सीनेटर सहायक धरना वाले हों, सभी लोग इसको देखेंगे तभी कुछ समझ में आएगा, क्योंकि इसमें जो है कई जानकारियां दी गई हैं और आप लोगों के लिए जो है मैं लगातार जो है वीडियो बनाता हूं दोस्तों और अच्छी अच्छी जानकारियां आपको जो है देने का प्रयास करता हूं अपने चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों शुरू करूं वीडियो उससे पहले आप लोगों से मैं बताना कहना चाहूँगा कि इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से ही आपको प्रत्येक जानकारी सबसे पहले मिलती है। दोस्तों अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपके पास में सबसे पहले जानकारी जाएगी और सब्सक्राइब ना करने से जानकारियां आपको लगातार नहीं मिल पाती हैं। तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो से जुड़ें और एक मंच पे जुड़े रहें, क्योंकि संगठन जब मजबूत होगा, आपका चैनल मजबूत होगा तो आप भी मजबूत होंगे और इसका फ़ायदा जो है मिलेगा। तो दोस्तों बातों को ज़्यादा ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं आज के जानकारियों के बारे में। सबसे पहले तो मैं गोपालकों के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये जो है लागू हो चुकी है और ये स्कीम है, आप देख सकते हैं कि गोपालकों का मानदेय अस्थायी गौशालाओं में काम कर रहे गोपालकों के लिए अच्छी खबर है। अगस्त से उन्हें मानदेय के रूप में पाँच हज़ार दो सौ छब्बीस रुपये पर महीने मिलने थे। पंचम राज्य वित्त आयोग के मद से, सुन लीजिए आप दोस्तों, पंचम राज्य वित्त आयोग के मद से मानदेय देने की स्वीकृति मिलने के बाद विभागों ने तैयारी पूरी कर ली है। आप समझ सकते हैं कि सभी विभागों ने जो है जानकारी पूरी कर ली है और तैयारी भी पूरी कर ली है। जिले की कोई ग्राम पंचायतों में खोली गई एक सौ तेईस अस्थायी गौशालाओं में लगभग तेरह हजार पाँच सौ नवासी गोवंश हैं।
दोस्तों, अस्थायी गौशालाओं की अगर मैं बात करूं तो इसमें लगभग तेरह हज़ार पाँच सौ गोवंश हैं, जिनमें करीब 600 गोपालक इनकी देखरेख करते हैं और इन्हें अब मानदेय के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। पंचायत निधि से भुगतान का आदेश हो गया है। दोस्तों, आप नीचे देख सकते हैं कि पंचायत निधि से इन लोगों को पैसा मिलेगा और इसका जो है ऐलान भी हो चुका है और अगस्त से ये मिलना शुरू हो जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है दोस्तों, उन गोपालकों के लिए, उन वैक्सीनेटर सहायकों के लिए जो गोपालन के लिए अस्थायी गौशालाओं में काम करते थे। दोस्तों, मैं इसी के साथ में धरने के बारे में भी बात करूंगा, लेकिन इस जानकारी से आप लोगों को ज़रूर कुछ संतुष्टि मिली होगी, क्योंकि पाँच हज़ार दो सौ रुपये ही सही कुछ तो जो है मिलना शुरू हो गया है। तो दोस्तों, गोपालकों को जो है इसका फ़ायदा मिलेगा। अब आप लोगों को एक वो सवाल रहेगा कि ये गोपालक क्या थे। तो दोस्तों, आप लोगों को मैं बता दूं कि जो गोपालक अस्थायी गौशालाओं में काम करते थे, चाहे वो वैक्सीनेटर सहायक ही क्यों ना हो, उनको इस स्कीम का लाभ भरपूर मिलेगा और इसमें जो है कोई भी दो राय नहीं है। तो इस स्कीम का फ़ायदा वैक्सीनेटर सहायकों को बहुत सारे मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे वैक्सीनेटर सहायक ही जो है गोपालक के रूप में काम करते थे, तो इसका जो है सीधा सीधा बेनिफिट जो है मिलेगा। अब दोस्तों, कुछ लोगों का सवाल ये रहेगा कि सभी वैक्सीनेटर सहायकों को इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, जो कार्य कर नहीं इसमें कार्य नहीं कर रहे होंगे उनको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। बाकी इस स्कीम में जो काम कर रहे थे उनको पाँच हज़ार दो सौ छब्बीस रुपये मानदेय के रूप में दिया जाएगा। ये आप पेपर की कटिंग देख सकते हैं। दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर, आप लोगों को बताते हैं दूसरी खबर। दोस्ती दूसरी खबर मैं आप लोगों के लिए जो है दोस्तों बता रहा हूँ कि जैसा आप लोगों ने देखा कि 18 तारीख को धरना प्रदर्शन हुआ, तो धरना प्रदर्शन में बहुत सारे वैक्सीनेटर और सहायक काफ़ी दूर दूर से जो है पहुँचे और काफ़ी संख्या पर जो है वैक्सीनेटर सहायक वहाँ पर गए। कुछ न्यूज़ चैनल वाले भी वहाँ पर पहुँचे थे जिन्होंने उसको कवर किया। तो दोस्तों, उसके बाद में जो है एक ज्ञापन सौंपा गया, उसमें जो है बाकायदा लिखा गया कि हमको जो है अट्ठारह हज़ार रुपये सैलरी दिया जाए और दस लाख रुपए का कम से कम बीमा जो है वैक्सीनेटर सहायकों को मुहैया कराया जाए, जिससे भविष्य में अगर कोई दुर्घटना होती है तो सीधा सीधा उसको जो है वैक्सीनेटर सहायकों को इसका लाभ मिल सके।
तो काफ़ी अच्छी जो है मांगे थी वैक्सीनेटर सहायकों की। इसमें बहुत सारे वैक्सीनेटर सहायकों ने भाग नहीं लिया। तो दोस्तों, कुछ वैक्सीनेटर सहायक ऐसे हैं कि वो जो है, जो पहली बात तो वो कुछ करते नहीं, अगर कोई करता भी है तो उनको डीमोटिवेट करते हैं। जैसे कि बहुत सारे वैक्सीनेटर सहायक जो है वीडियो भी बनाओ तो उनको ये लगता है कि बार बार जो है एक ही बात बताते हैं। तो दोस्तों, वीडियो बनाने का हमारा उद्देश्य ये रहता है कि ये बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक मंच पर आएँ, ताकि इसका भविष्य में कोई फ़ायदा मिल सके आप लोगों को। और आप लोगों को बेनिफिट तभी मिलेगा जब सारे लोग संगठित रहेंगे। अगर मैं बात करूं तो छियासी हज़ार संख्या थी, लेकिन मौके पर जो है बहुत गिने चुने लोग ही वहां पर पहुंचे। लेकिन जो भी पहुंचे उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों, कुछ लोग जो है वैक्सीनेटरों से मेरी बात हुई तो वो कह रहे हैं कि अगर इस ज्ञापन पे कार्रवाई नहीं होती है तो हम लोग भविष्य में जो है अनशन पर फिर से जा सकते हैं तीन दिवसीय। तो अब ये देखने वाली बात होगी कि वैक्सीनेटर सहायक कितना संगठित होकर के काम करते हैं और जितना संगठित होकर काम करेंगे उतना ही ज़्यादा इनको बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों, आप लोगों का जो है हो सकता है कि मानदेय जो है ये बात जब मुख्यमंत्री जी को पहुँचे तो अभी कोई जवाब नहीं आया है और एक अच्छा पॉजिटिव जवाब आने का जो है उम्मीद की जा सकती है कि एक मुख्यमंत्री जी अच्छा जो है जवाब देंगे। और वैक्सीनेटर सहायकों को अगर अट्ठारह हज़ार नहीं भी मिलता तो जीवन यापन करने के लिए कुछ ना कुछ रकम ज़रूर देंगे। यही यही वैक्सीनेटर सहायक आस लगाए हुए हैं। अब देखना ये होगा कि मुख्यमंत्री जी का क्या जवाब आता है और जैसे ही मुख्यमंत्री जी कोई जवाब देते हैं उस ज्ञापन पर मैं अपने चैनल से आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा और सबसे पहले मैं इस न्यूज़ को कवर करूंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को फैलाइए ताकि सभी वैक्सीनेटर साथ आएँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे।